वेलकम एवरीवन आज मैं आपको उत्साह और अट नहीं रही इन दोनों कविताओं के वन लाइनर्स कुश्चन्स बता रही हूं इसमें पहला प्रेश्ण है उत्साह कविता किसकी रचना है तो यह है सुर्यकांत त्रिपार्थी निराला की रचना है दूसरा प्रेश्ण है उत्साह कविता में कवी ने किसकी लिए संबोधन किया है तो यहां बादलों को संबोधित किया है कवी बादलों से क्या संदेश देता है वह संदेश देता है नए जीवन का बादलों का स्वरूप किसके समान है बादलों का स्वरूप जो है सुंदर काले गुंगराले बाल यहां पर अनंध के घंठ जू है वह आ रहे हैं अघ्याद दिशा से किसके कारण सारी ρस्ति के लोग ब्यक्ण और बेचैन हैं करमी के ताप के कारण सारी य॥ लोग ब्यक्ण बेचैन हैं बादलों के रिद्य में किस प्रकार की शोभा च्पी गळए है बिजली की कभी बादलों से बरस कर धर्ति को क्या प्रदान करने को कहता है वह कहता है कि धर्ति को शीतलता प्रदान करें यानि अगर बहुत गर्मी बढ़ गई है तो ठंडक प्रदान करें विश्व के निदाग के सकल जन यहां निदाग का क्या अर्थ है निदाग का अर्थ है गर्मिंग उत्साह कविता हिंदी साहिते कि किस कवे धारा से संबंदित है छायावाद कविता से संबंदित है छायावाद की जो धारा है उससे है संबंदित है उसके बाद प्रिश्ण आता है विश्व के निदाग के सकल जन्य हां सकल का क्या आर्थ है सकल का आर्थ है सभी बाल कल्पना किसे पाले में कौन से अलंकार का प्रयूग किया गया है उपमा जहांपर से शब्द आजाता है वहाँ पर उपमा अलंकार होता है यानि किसी से जब तुलना करते हैं किसी यह कविता किसकी रचना है यह कविता है सुर्यकांत्रिपाथी निराला की रचना अट नई रही कविता में किस महीने की मादक्ता का वनन क्या है फागुन की मादक्ता का वनन यहां पर किया गया है कवी के प्रिय किसे अपनी स्वास से सुगंदित कर रहे हैं प्रकर्थी को प्रदान क्या गया है पंक कहां पर शोभा और संजरी भरा हुआ है वन में नई कोपलों में क्या चाया है नई कोपलों में लाली चाही हुए यानि जो नए पत्ते होते हैं पेड़ी के रेट कलर के होते हैं तो यह पर लाली छाइगी। अतशी क्या भी प्राइब प्रविश्ट करो खर-घर भर देते हुआ में कोंसा अलंकार है अनुपरास अलंकार यह पर रहों किया गया लुकिल है पार्ट पार्ट पर शोभा श्री विखरी हुई है हूं कि बादलों में क्या चिपा हुआ है कि बादलों में बाद्च्रय यानि बिजली चीपी हुई है पत्तों से लेदी डाल पर कौन-कौन से रंगों की चटा बिखती हुई है इसका उतर आएगा हरी और लाल उत्सा किस प्रकार का गीत है आहवान गीत है यानि बुलाया गया है किसी को आवान किया गया है निमंतरन दिया गया है उत्सा कविता में बादल से किसको सीतल करने की बात कही है तब तद्धरा को यानि गर दला रहे हैं उत्साय कविता में निदाग को और यह गर्मी अट नहीं रही वाक्य को नहीं समाना मन्द गंद पुष्प मालका धारक कौन कहा गया है फाल गुण वज्र किसके रिदय में छिपा रहता है बादल के रिदय में क्या नहीं पट रही है शोभा श्री अट नहीं र अगर आपको इसी तरह के प्रिश्ण वतर किसी और भी चैप्टर के पढ़ने तो चैप्टर का आप मुझे नेम बताना क्योंकि नंबर से मुझे नहीं पता होता है तो आप मुझे उसका नाम बता दीजेगा और मैं वो कुशन सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरू झाल कोफा ड्कति जरूमझे रप्लाइब नहीं किसी और भी जरूमख सोचन सब्सक्वचसाहीं का ड्मृतर क्सित obsess toคभ करफा ग्या है यी यिर कि कमुष्तसों अवने आप मुझे तो पता है